ओके, तो uh, काफ़ी सारे बच्चे ज्वाइन हो चुके हैं तो ठीक है मैं अपना इंट्रोडक्शन पहले आप लोगों को दे देती हूँ। uh, शायद आप लोग मुझे जानते होंगे, मैं Yashika Mittal, ठीक है, और इस साल मैंने NEET 2024 में 705 मार्क्स स्कोर किए थे और मैंने अपनी प्रिपरेशन की जो journey है, ठीक है, मैं आप लोगों के साथ वो शेयर करूँगी और कैसे Learn N Prep में मेरी journey में मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प किया और किस तरह से uh, मेरी journey को स्मूथ बनाया। मैं आपसे अपनी सारी बातें डिस्कस करूँगी। एंड uh, आप लोगों की क्लास थी, मुझे बताया गया अभी, तो आप लोग इस सेशन में ज्वाइन हुए उसके लिए पहले thank you. और don't worry, आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं होगा, ठीक है। आज की क्लास आपकी ज़रूर मिस होगी, but I will make sure कि आपका जो ये टाइम है वो बिल्कुल भी वेस्ट ना हो और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो, राइट। तो आप लोगों के कुछ भी क्वेरीज वगैरह रहेंगे तो आप मुझे चैट सेक्शन में डालते रहिएगा, ठीक है। मैं आप लोगों के चैट्स लगातार देख रही हूँ। हाय आदित्य, दोहित, कंचन। ओके, तो आज का सेशन हम अपना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मैं सेशन को कोशिश करूंगी कि आप लोगों की जो नेक्स्ट क्लास है उससे पहले हम अपना सेशन एंड कर देंगे, राइट। और एक चैट सेक्शन में आप लोगों को फॉर्म दिख रहा होगा, गूगल फॉर्म, वो इस सेशन का फीडबैक फॉर्म रहेगा, ठीक है। तो I request you all कि आप लोग उस फॉर्म को ज़रूर भरिए। uh, जैसा भी आपका रिव्यू और uh, जो भी आपका एक्सपीरियंस इस सेशन के दौरान रहेगा, ठीक है, आप ऑनेस्टी से अपना जो भी आप लोगों का सजेशन uh, रहेगा वो आप उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों के uh, जो भी क्वेरीज हैं एक एक करके आप लोग मुझसे बात कर सकते हैं और अपने बारे में थोड़ा मुझे बताइए कि आप लोग कौन सी कौन सी क्लासेस से हैं। हेलो श्रुति, कौन सी क्लास से हो आप? सेशन को थोड़ा सा इंटरेक्टिव रखना है, ठीक है।
Hi ma'am.
सेशन को इंटरेक्टिव रखेंगे, आप मुझसे बात करेंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ईजी है आप लोगों से कनेक्ट करना, ठीक है। अच्छे से हम लोग कनेक्ट कर पाएंगे, आप लोग साथ साथ बात कीजिए, ठीक है। आप लोग लिखिए कौन कौन सी क्लासेस हैं ताकि मैं बता सकूं कि अच्छा ठीक है आप लोग कहाँ क्या स्टैंड कर रहे हैं, क्या प्रिपेयर करेंगे। Okay, hello hello जी बोलिए।
Hi ma'am, first of all congratulation to you. मैं क्लास नाइन्थ से हूँ, कंचन।
Okay okay, Janvi from twelfth, Dohit and Vidisha from ninth. बाकी लोग भी लिख दीजिए कि आप लोग कौन कौन सी क्लासेस से हैं। Okay, we have Sujata from tenth. और बाकी बच्चे लिखिए ना, थोड़ा इंटरेक्टिव सेशन रखिए। चैट सेक्शन ज़्यादा एक्टिव नहीं है, आप लोग जितना एक्टिव रहेंगे उतना ही मैं आप लोगों के साथ एक्टिव रह पाऊंगी। तो आप लोग बेझिझक जो भी आप लोगों के सवाल हैं, ठीक है, सूर्या फ्रॉम टेंथ, ओके, आप लोगों की जो भी क्वेरीज है, जो भी आप लोगों की डाउट्स हैं मन में, वो आप लोग बेझिझक मुझे बोल सकते हैं। और आप लोगों को क्या हेल्प चाहिए वो भी आप मुझे बोल सकते हैं, ठीक है। तो पहले मैं आप लोगों को अपनी स्टोरी बता देती हूँ। तो बेसिकली uh, मैंने uh, पहले मैं दिल्ली रहती थी, ठीक है, और उसके बाद मैंने NEET क्लियर करने के लिए kota शिफ्ट किया था, राइट। uh, तो मेरे पेरेंट्स ने भी मेरे साथ kota शिफ्ट किया। एंड उसके बाद uh, जब मैंने kota शिफ्ट किया था तो कोविड का टाइम आ गया था, uh, इस वजह से मेरी प्रिपरेशन नहीं हो पाई थी। इलेवेंथ और ट्वेल्थ थोड़ी मेरी डाउन चली गई थी। Then उसके बाद जो मैंने पहला अटैम्प्ट दिया था तो मेरे 400 कुछ नंबर आए थे, ठीक है, NEET में। बट उसके बाद मैंने सोच लिया था कि नहीं, मुझे गिव अप नहीं करना है और फिर से एक ड्रॉप लेना है और वापस से तैयारी शुरू करनी है, ठीक है। तो जब मैंने नेक्स्ट टाइम तैयारी शुरू की अपनी, ठीक है। नेक्स्ट टाइम तैयारी शुरू करी तो मुझे चीज़ें अच्छे से मैं बैलेंस नहीं कर पाई और फिर मेरा एक अटैम्प्ट, अ, फेल हो गया और मेरे मार्क्स आए 529। नेक्स्ट ईयर मैंने फिर से सोचा कि नहीं, मुझे फिर से गिव अप अभी भी नहीं करना है, फिर से अपनी journey को स्टार्ट करना है। और नेक्स्ट डे से ही मैंने शुरू कर, अ, कर दी अपनी तैयारी फिर से। 7 मई को हमारा एग्ज़ाम हुआ था, देन 8 और 9 मई से मैंने अपना सेशन फिर से शुरू किया कि मुझे पढ़ना है और मुझे NEET निकालना है, ठीक है। तो उसके लिए मैंने फिर से तैयारी शुरू की। Learn N Prep आप लोग जानते ही हैं, ठीक है, अ, मेरी journey का एक बहुत खूबसूरत हिस्सा जिसने मुझे हेल्प किया मेरी journey में। और इस बार मैंने 705 मार्क्स स्कोर किया विद ऑल इंडिया रैंक 1253, राइट। तो ये थी मेरी स्टोरी और इस स्टोरी में बहुत सारे, अ, मेरी journey में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स थे, राइट। हम हर किसी को होता है कि, अ, Motivation कम हो रहा है या पढ़ने में मन नहीं कर रहा है, ठीक है। तो आज मैं आप लोगों के लिए जो हर किसी बच्चे की प्रॉब्लम्स होती है, हर किसी बच्चे के मन में आता है कि मन नहीं कर रहा पढ़ने का, डिस्ट्रैक्शन ज़्यादा हो रहे हैं, पढ़ाई कैसे करें, क्या गोल सेट करें, ठीक है, ये सारे सवाल आप लोगों के मन में भी आते होंगे। और अभी नाइन्थ में हम तो कैसे तैयारी लेके जाएं कि ट्वेल्थ के साथ हमारा पेपर निकल जाए, क्योंकि हर बच्चा चाहता है कि NEET का क्लियर एग्जाम कर दे वो और ट्वेल्थ के साथ कर दे तो क्या ही बात है, राइट। तो आप लोगों की क्या क्या क्वेरीज रहती होंगी, मैंने सोचा है कुछ कुछ उसके बारे में। पहला, अ, मैंने टॉपिक लिया कि पढ़ाई में मन नहीं लगता, राइट। अगर आप लोगों के क्वेश्चंस खुद से हैं तो प्लीज़ आप लोग चैट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। मैं आप लोगों के क्वेश्चंस को पहले प्रेफरेंस देना चाहूँगी, बट, अ, मैंने सोचा कि अगर आप लोगों का पढ़ाई में मन नहीं लगता, ठीक है, पढ़ाई में बहुत सारे बच्चों का मन नहीं लगता होगा, अ, जो प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, उनका तो ऐसा होता है बीच बीच में कि अभी क्लासेस कर ली हैं, कोचिंग की इतनी सारी क्लासेस की है, उसके बाद भी पढ़ना पड़ेगा, कितना पढ़ूँ मैं, है ना। तो मेरे साथ भी होता था, मेरी क्लासेस सुबह होती थी 7 बजे से, अ, लगभग 2 बजे तक क्लासेस होती थी मेरी। तो उसके बाद मेरे साथ भी ऐसा होता था कि अब शाम को फिर पढ़ना पड़ेगा, अभी पूरा दिन तो सुबह से निकल गया पढ़ते पढ़ते, ये सब चीज़ें मेरे साथ होती थी, ठीक है। We have Varsha Bhimrao, hello hello, ठीक है। ये सारी चीज़ें मेरे साथ भी होती थी कि पढ़ना पड़ेगा, लेकिन आप लोगों को एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि कभी भी आप पढ़ने बैठ रहे हो तो उससे पहले गैप होना चाहिए और आपका माइंड रिलैक्स होना चाहिए। जैसे मैं सुबह कोचिंग करती थी तो फिर शाम को सेल्फ स्टडी से, अ, सेल्फ स्टडी के लिए पढ़ने बैठती थी जब, तो उससे पहले मैं अपने माइंड को रिलैक्स करती थी। अब रिलैक्स करने का तरीका सबका अलग अलग है। फ़ोन चलाना रिलैक्स करने का तरीका नहीं होता है फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। फ़ोन चलाने से आपका माइंड और ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होता है, वो उस टाइम आपको लगता है कि हमें अच्छा लग रहा है फ़ोन चला के, बट ऐसा कुछ नहीं होता। रिलैक्स करने का क्या तरीका है, या तो आप सो जाइए थोड़ी देर, ठीक है, और अगर आप सो नहीं रहे हैं तो कुछ ऐसी चीज़ कीजिए जो आपके माइंड को सुकून दे, ठीक है। म्यूज़िक सुन लीजिए, म्यूज़िक सुनना इज एक ऑप्शन है, ठीक है। अपने मम्मी पापा के साथ बातें कीजिए या सिर्फ बैठे रहिए, ठीक है, बाहर नेचर में देख लीजिए, बैठे रहिए, पर, अ, फ़ोन वगैरह नहीं चलाना आप लोगों को, ठीक है। फ़ोन से जितना ज़्यादा बच सकेंगे, फ़ोन देखो आप कभी भी चला सकते हो, पूरे टाइम चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप ये सोच सकते हो कि एक ऐसा टाइम है जब आपको सबसे थोड़ा आइसोलेटेड रहना चाहिए, ठीक है, इन सारी चीज़ों से। तो पढ़ाई में मन नहीं लगता का पहला ये चीज़ है कि आपको अपने माइंड को थोड़ा सा रिलैक्स करना होगा पढ़ने से पहले।
दूसरी चीज़, पढ़ाई में मन लगाने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है Motivation, कि Motivation किस चीज़ से मिलेगा। तो Motivation मिलेगा कि हाउ बैडली आप चाहते हैं कि आप डॉक्टर बने या फिर आप इंजीनियर बने, ठीक है। उसके लिए क्या है, आप अपने मम्मी पापा की शक्ल देखिए ज़रा, उनकी आंखों में देखिए कि आपको दिखेगा कि वो कितना ज़्यादा, अ, मतलब चाहते हैं कि उनका बच्चा सक्सेसफुल बन जाए, ठीक है। बाहर लोगों को देखिए कि अभी लोग कितना आगे बढ़ चुके हैं और आपको क्या-क्या करना है अपनी लाइफ में। ये सारी Motivation की जो चीज़ें हैं ये आप लिखिए, डेली पढ़िए, या फिर सुबह जब आप उठते हैं सो के तो अपने आप से कहिए कि हमें क्या-क्या करना है और हमें क्यों करना है, ठीक है। Your why should be clear कि आपको कोई भी चीज़ क्यों करनी है, कोई भी चीज़ ऐसे ही नहीं होती, ठीक है। मुझे डॉक्टर बनना है तो मुझे पता है कि मुझे डॉक्टर क्यों बनना है, ऐसे ही आपको पता होना चाहिए। ट्रेंड में है कि सब डॉक्टरी कर रहे हैं तो डॉक्टरी कर लो, ये, अ, अ, कोई रीज़न नहीं है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि आपको डॉक्टरी क्यों करनी है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा पढ़ाई में मन नहीं लग रहा तो आप अपने आप को पुश कीजिए थोड़ा सा, ठीक है। कभी-कभी होती है कि जो चीज़ें टफ होती है वो आसानी से नहीं मिलती हैं, उसके लिए आपको खुद को पुश करना पड़ेगा कि ठीक है बैठते हैं पढ़ने के लिए। एक चीज़ क्या कर सकते हैं, मैं अपने टाइम पे करती थी अपनी journey में कि मैं खुद के लिए रिवॉर्ड सेट करती थी कि अगर आज मैंने ये गोल कंप्लीट कर लिया तो मैं खुद को ये रिवार्ड दूंगी। मान लीजिए आपको इंस्टाग्राम चलाना पसंद है, ठीक है, आप खुद पे पहले बैन लगाइए कि मुझे इंस्टाग्राम नहीं चलाना, बट अगर मैं कोई गोल कंप्लीट कर लेती हूँ तो उसके बाद मैं 15 मिनट इंस्टाग्राम चलाऊंगी या 10 मिनट इंस्टाग्राम चलाऊंगी, ठीक है। तो ये आपके दिमाग में एक ऐसे मतलब, अ, डोपामिन आपका सिक्रेट होगा कि, अ, ठीक है मुझे ये काम करना है उस चीज़ के लिए। तो इस तरह से आप अपना पढ़ाई में मन लगाइए, ठीक है। आप अपनी क्वेरीज डालिए कि आप लोग क्या प्रॉब्लम फेस करते हैं, ठीक है, अपनी journey में, और आप लोग कैसे अपनी तैयारी करते हैं। आप लोग टेस्ट दे रहे हैं, टेस्ट वगैरह होते हैं आप लोगों के, देते हो आप लोग टेस्ट? आप लोग थोड़ा सा चैट सेक्शन को एक्टिव रखिए ताकि मज़ा आएगा, ठीक है। रत्नशील बोल रहे हैं नहीं, टेस्ट नहीं होते हैं, आप नहीं देते हैं। Time management, okay okay, Kanchan बोल रहे हैं टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, ठीक है ठीक है। अ, तो, अ, जैसे मुझे पता चला है कि आप लोगों की क्लासेस शाम, अ, शाम की होती है, है ना कंचन, शाम की होती है आपकी क्लासेस, ठीक है, थम्स अप किया आपने, ठीक है, शाम को होती है ना आपकी क्लासेस। तो शाम को देखो आपकी जब क्लासेस हो जाती है तो 4 से 9 आपका क्लासेस का टाइम है, राइट। उसके बाद मत पढ़िए, उसके बाद अगर आपको कुछ करना है तो आप डिनर कीजिए और आपने उस दिन जो पढ़ा है बस उसको रिवाइज कर लीजिए, पेजेस से गो थ्रू हो जाइए, आपने जो नोट्स बनाए हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा पढ़ने की उस टाइम ज़रूरत नहीं है, ओके। तो, अ, आप अपने नोट्स को बस रिवाइज कर लीजिए, उस टाइम मत पढ़िए। और जब आप नेक्स्ट डे उठेंगे, आपकी नींद बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो कम से कम भी 6 से 7 घंटे ज़रूर सोना है, ठीक है। आप मतलब 7 घंटे तक आराम से सोइए, कोई दिक्कत नहीं है। और मैं ये नहीं बोलूँगी कि मतलब तैयारी के टाइम पे, तैयारी के टाइम पे आपको डिस्ट्रैक्शन से दूर रहना है, नींद कम कर देना है, खाना पे ध्यान नहीं देना, ऐसा कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो नींद प्रॉपर लेनी है, सुबह उठो, ठीक है, सुबह उठो, और अगर नहीं उठा जाता तो धीरे धीरे आदत बनाओ, क्योंकि अभी आप लोगों के पास टाइम है इस आदत को डेवलप करने का कि आप लोग सुबह उठ सको, ठीक है। तो सुबह उठो, उसके बाद अपनी आदत बनाओ कि सबसे पहले सबसे सिंपल सब्जेक्ट पढ़ोगे आप। सबसे पहले सिंपल सब्जेक्ट क्यों पढ़ना है? वैसे नींद से उठोगे, ठीक है, आधा घंटा अपने आप को फ्रेशन अप किया, उसके बाद अगर टफ सब्जेक्ट लेके बैठोगे तो पक्का नींद आने लग जाएगी। तो पहले क्या करना है, सिंपल सब्जेक्ट जो आपका फेवरेट है, जो आपको लगता है कि ये तो मैं जल्दी जल्दी कर लूँ, तो उसको आपको पहले लेना है, ठीक है। सिंपल सब्जेक्ट लीजिए आप, और उसके बाद क्या करना है, थोड़ा सा ब्रेक लेना है। अब ब्रेक कैसे लेना है, योगा कर लीजिए, मेडिटेशन कर लीजिए, ठीक है, पाँच या दस मिनट करनी है, ऐसा पूरा ये नहीं है कि जिम वर्कआउट में लग जाएंगे हम लोग, ठीक है। पाँच या दस मिनट मेडिटेशन, वर्कआउट, थोड़ा सा योगा कीजिए, ठीक है। ऐसी चीज़ें करने से क्या होगा, माइंड रिलैक्स रहेगा और आपको जो नेक्स्ट सब्जेक्ट पढ़ना है उसके लिए आप रेडी हो सकेंगे कि मुझे अब नेक्स्ट सब्जेक्ट क्या लेना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट लीजिए तो आपको टफ लगता है, ठीक है। नेक्स्ट सब्जेक्ट लेना है जो आपको टफ लगता है कि मान लीजिए आई थिंक सो यहाँ पे बच्चों को फिजिक्स थोड़ा टफ लगता होगा, क्योंकि मैंने अपनी journey के दौरान देखा था कि बायो वाले बच्चों को थोड़ा सा फिजिक्स ठीक है टफ लगता है, तो अपने टफ सब्जेक्ट को लीजिए। अब आप टफ सब्जेक्ट को लेने से क्या होगा, आप टफ सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लेंगे तो आपको एक खुशी होगी कि चलो मेरा काम हो गया, बहुत बड़ा काम हो गया। मतलब एक टफ सब्जेक्ट को कंप्लीट करने से क्या होता है, हमें लगता है कि आधे से ज़्यादा काम तो मैंने कंप्लीट कर लिया अपना। ये सब करना है। और प्रॉपर ब्रेकफास्ट, ठीक है, आ, खाने से कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। अगर आप लोग मैस वगैरह में रहते हैं तो आप ध्यान दीजिए कि जैसे मैस का खाना अगर अच्छा नहीं मिल रहा है तो आप फ्रूट्स खुद से ले आइए, ठीक है। और अगर आप घर पे रह रहे हैं तो फिर खाने का प्रॉब्लम आई थिंक सो आप फेस ही नहीं करते होंगे, क्योंकि मम्मी के हाथ का खाना बेस्ट खाना होता है, राइट। तो ये सब चीज़ें करनी है। उसके बाद थोड़ा ब्रेक लीजिए, मम्मी पापा से बातें कीजिए। तो आप लोगों को चार बजे से पहले पहले क्या करना है, लेट से आप लोग सात बजे पढ़ने बैठे, सात से नौ एक सब्जेक्ट कंप्लीट किया, फिर आधे घंटे का ब्रेक लो, अपना योगा करो, मेडिटेशन करो, ठीक है, नहा लो। उसके बाद साढ़े नौ दस बजे तक दूसरा सब्जेक्ट लेके बैठो जिसे बारह बजे तक कंप्लीट करना है, ठीक है। देन ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिया, ठीक है। बारह बजे क्या करना है, थोड़ा सा रिलैक्स करो, अब आधे घंटे एक घंटे तक कुछ भी मत करो, ठीक है। फिर आपके पास टाइम है कि एक बजे से फिर से पढ़ने बैठ सकते हो आप, तो अगर आप चाहते हो तो एक बजे से तीन बजे तक अपना तीसरा सब्जेक्ट ऐसे कंप्लीट कर सकते हो। अब इनिशियल टाइम है तो क्या करना है, धीरे, अभी अपना इतना ज़्यादा टाइम मत रखो दो दो घंटे का, ठीक है। आप अगर सब्जेक्ट को एक डेढ़ घंटे में कंप्लीट कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, कर लीजिए। शुरू शुरू में मेरी जो सेल्फ स्टडी का टाइमिंग होता था वो चार से पाँच घंटे का होता था, तो मैं चार से पाँच घंटे में अपने तीनों सब्जेक्ट कर लेती थी, ठीक है। तो आप इस तरह से अपने टाइम को देखो, क्योंकि मैं किसी की स्पीड नहीं बता सकती, ठीक है। हो सकता है मैं कोई काम एक घंटे में कर रही हूँ, आप आधे घंटे में कर लेते हैं, राइट। तो आप अपनी स्पीड के हिसाब से आपके गोल सेट होने चाहिए, तो आपको उस हिसाब से चलना है, ठीक है। ओके, तो Chemistry का क्वेश्चन, एशीन है ना, Chemistry टफ लगती है, मुझे भी बहुत लगती थी अपने टाइम पे, बट सरप्राइजिंगली Chemistry में ही मेरे वन एटी स्कोर हुआ है। तो टफ कुछ नहीं होता है, ठीक है, कोई बात नहीं। uh, मुझे Chemistry टफ लगती थी, इसलिए मैं क्या करती थी, जैसे ऑर्गेनिक Chemistry मुझे सबसे ज़्यादा टफ लगती थी, उसके लिए मैं क्या करती थी कि मैंने पूरी ऑर्गेनिक Chemistry को सात आठ पेजों में लिख दिया था, सारे चैप्टर्स छोटे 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 छोटे, और ऐसा भी नहीं था, मतलब मुझे ऐसा लगता था कि मैं जीरो साइज की फोटो कॉपी करवा के ले आई हूँ, ठीक है। तो सारे नोट्स मैंने इतने छोटे छोटे करके छः सात पेजेस में लिख दिए थे, जो जितना भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होता था वो सब मैंने लिख दिया था। तो उसके बाद क्या करती थी मैं, सिर्फ उन्हें रिवाइज करती थी। तो शॉर्ट नोट्स बनाने की आदत आपको डालनी है। अगर आप अभी नाइन टेंथ में हैं, ठीक है, तो इस आदत को धीरे धीरे बिल्डअप कीजिए, ताकि इलेवेंथ क्लास से आप इस आदत को पूरा अच्छे से एक्सेलरेट कीजिए और डेली शॉर्ट नोट्स बनाइए, क्योंकि शॉर्ट नोट्स लास्ट में जितने बेनिफिशियल होते हैं, मतलब आपको समझ में आएगा लास्ट टाइम पे ये चीज़ें।
Chemistry के फॉर्मूला टफ लगते हैं, Chemistry के फॉर्मूला टफ लगते हैं तो क्या है, सिंपल दीवारों पे लिख लो, ठीक है, दीवार पे शीट लगाओ, लिख लो उस पर, और आते जाते डेली टारगेट सेट कर लो कि दस बार पढ़ना ही है उसको, ठीक है, और उसके ऊपर दस दस बीस क्वेश्चन कर लो, दस बीस क्वेश्चन हर बुक से उठाओ या फिर अपने टीचर से बोल दो, टीचर्स प्रोवाइड कर देंगे डैम श्योर इजीली उस सब्जेक्ट के ऊपर और क्या बोलते हैं उस फॉर्मूले के ऊपर दस बीस क्वेश्चन कर डालो तो आपको लगेगा कि हाँ ईजी है चीज़ें, ठीक है। पहले सुजाता का क्वेश्चन ले, क्वेश्चन ले लेते हैं, फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स। अगर किसी का क्वेश्चन मिस हो जाए ना तो प्लीज़ आप वापस से चैट में डाल दीजिएगा, ठीक है। तो सुजाता का क्वेश्चन है फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स। तो अगर मैं बताऊं तो मेरा फिजिक्स फेवरेट सब्जेक्ट था, बट अगर आप लोगों को फिजिक्स टफ लगता है या फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स नहीं बनते हैं तो बहुत सिंपल तरीका, मैं आपको सच बताऊं, NEET में बहुत ईजी क्वेश्चन पूछेंगे फिजिक्स के, जो हमारे टेस्ट में आ रहे हैं ना, ठीक है, जो यहाँ के टेस्ट में आ रहे हैं उससे तो एटलीस्ट ईजी होने वाले हैं, क्योंकि ऑब्वियसली लेवल टेस्ट का यहाँ होता है, NEET का यहाँ होता है, ठीक है। फिर हम एनजाइटी में अपने लेवल को यहाँ तक ले आते हैं, तो वो NEET से मैच कर जाए, इसलिए आप लोगों को थोड़ा टफ टेस्ट दिया जाता होगा। इसलिए आपको क्या करना है, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। अगर आपको बहुत डर लग रहा है किसी चैप्टर से तो पहले पीवाईक्यू सॉल्व कर लो। अब पीवाईक्यू होते ही इतने आसान है कि आपका अपने आप कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि इतने ईजी क्वेश्चन से ये तो बन ही जाएंगे, ठीक है। कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है फिजिक्स के क्वेश्चन करने से पहले। जब क्वेश्चन करने बैठो तो ऐसे डर के नहीं बैठ जाना है कि यार अब तो फिजिक्स का क्वेश्चन है और वो तो होने नहीं वाले मेरे से, ठीक है। तो खुद में सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है कि फिजिक्स के क्वेश्चन हो जाएंगे। दूसरी चीज़, जिस न्यूमेरिकल पे क्वेश्चन गलत कर रहे हो उसको क्या करना है, अलग से नोट करना है, ठीक है। अपनी कॉपी के टॉप पे लिख लेना है, ये वाला न्यूमेरिकल मैंने गलत किया था और इस फॉर्मूला बेस पे गलत किया था, ठीक है। हर एक टेस्ट का एनालिसिस आपके पास होना चाहिए, हर एक क्वेश्चन का। कार्तिक का क्वेश्चन, कार्तिक ने तो इतनी बार रिपीट किया क्वेश्चन को, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ना आपको इस क्वेश्चन के आंसर की। अट्रैक्शन बिटवीन अपोजिट जेंडर, हाँ ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत लोगों के दिमाग में होगा पर कार्तिक ने पूछा है, ठीक है, very good. Attraction between opposite gender, देखो हर चीज़ का ना एक समय होता है और हर चीज़ अपने समय पे अच्छी लगती है, ठीक है। अभी आप नाइन टेंथ क्लासेस में हैं, ठीक है, अभी तक मैंने ट्वेल्थ क्लास का शायद एक ही बच्चा देखा है यहाँ पे, ठीक है। आप लोग नाइन टेंथ क्लासेस में हैं और लगभग लगभग आप लोग पंद्रह या सोलह साल के हैं, ठीक है। तो जिससे भी अट्रैक्शन हो रहा है ब्लॉक कर दीजिए, क्योंकि सामने से ब्लॉक होने से अच्छा है कि खुद ही ब्लॉक कर दो, ठीक है। ब्लॉक तो होना ही है, कुछ नहीं होने वाला, कुछ नहीं होता, ये सब सब बकवास होता है। जिसके पास सक्सेस होती है, ठीक है, और जो अपना काम सही समय पे कर रहा है ना, जो जिस चीज़ का टाइम है उसी की इज्जत है और उसी को रिस्पेक्ट मिल रही है, ठीक है। ये सब चीज़ें बकवास है, कुछ नहीं बोलने वाला। आपको कोई और अगले दिन पसंद आ जाना है और उनको कोई और पसंद आ जाना है, ठीक है। तो अट्रैक्शन बिटवीन अपोजिट जेंडर जो भी है उसको आप कट ऑफ कर दीजिए, ठीक है। देखो अगर सही होगा तो चार साल बाद मिलोगे तब भी वो वहीं रहने वाला है, ठीक है। और अगर गलत होगा ना तो चार दिन भी नहीं टिकना। तो जिस चीज़ का जब टाइम आएगा तब सारी चीज़ें हो जाएंगी और अच्छी हो जाएंगी। कॉलेज में जाके ये सब खूब मजे करना, ठीक है। आ, क्या बोलते हैं, वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे लोग मिलेंगे और क्या बोलते हैं, हमेशा ज़िंदगी भर साथ रहने वाले भी मिलेंगे। अभी यहाँ पे क्या है, कोचिंग में कोचिंग में आज आप मान लो क्लियर नहीं किया आपने NEET और सामने वाला NEET क्लियर करके चल जाएगा, ठीक है, वो अपने मस्त कॉलेज में मजे उड़ाएगा और लोगों से मिलके दो दिन भी याद नहीं रखने वाला कोई आपको, ठीक है। कार्तिक थोड़ा समझ जाओ, कोई कुछ नहीं पढ़ा है इन चीज़ों में, ठीक है, कोई नहीं याद रखने वाला। और क्वेश्चंस पूछो। कंचन आपका क्वेश्चन रिपीट करो ना, स्कूल होता है क्या पूछ रहे हो आप? अच्छा आप पूछ रहे हो कि स्कूल होता है तो सेल्फ स्टडी का मैनेज कैसे करना है, ठीक है ठीक है, तो कोई बात नहीं ना, आप जब आपकी क्लासेस शाम को Learn N Prep पे चल रही हैं तो आप उन चीज़ों पे इतना ज़्यादा मतलब फोकस रहिए। देखिए क्लास में मेरी सेल्फ स्टडी का टाइम कम क्यों था, चार घंटे में मैं क्यों कर लेती थी तीन सब्जेक्ट, उसका मेन कारण था, मेन रीज़न ये था कि मैं क्लास में इतना ज़्यादा फोकस रखती थी खुद को कि मुझे घर पे कम मेहनत करनी पड़े। किसी का मन नहीं करता छः घंटे की क्लास लेने के बाद वापस छः घंटे पढ़ने का, ठीक है, तो इसीलिए मैं खुद को इतना ज़्यादा काम और फोकस रखती थी क्लास के अंदर, मतलब मुझे किसी से बात नहीं करनी, ठीक है, कोई मेरे आसपास शोर कर रहा है किसी को मत टोको, करने दो उनको बातें, वो वैसे ही सिलेक्शन की रेस से आउट हो रहे हैं, आप दूसरी जगह जाकर बैठ जाओ और वहाँ से पढ़ो जहाँ से आपको बिल्कुल नॉइस नहीं है और आप आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है। और सेल्फ स्टडी की बात अगर है तो जैसे क्लास के बीच में दस मिनट का गैप होता है, ठीक है, उस टाइम पे आप आराम से बायो के दस या पंद्रह क्वेश्चन टिक कर सकते हो। आप अपनी प्रैक्टिस पेपर लो और पंद्रह क्वेश्चन टिक कर लो। अब मान लो आपने एक दिन का गोल सेट किया था कि मुझे पचास क्वेश्चन करने हैं बायो के, तो आपने दो तीन ब्रेक में ही कर लिया बायो का काम, तो, तो आपको टाइम मैनेज बचाना सीखना पड़ेगा, ठीक है, छोटी छोटी टाइम बचाना है। जैसे जब मार्च अप्रैल का टाइम चल रहा था तो मैं अपने फ्रेंड्स से कनेक्ट करती थी कि कितने घंटे सो रहे हो, क्या कर रहे हो, ठीक है। तो मेरे फ्रेंड्स पाँच पाँच छः छः घंटे, पाँच घंटे सो रहे हैं, चार घंटे सो रहे हैं, पाँच घंटे सो रहे हैं, बाकी टाइम पढ़ रहे हैं। तो मुझे समझ नहीं आता था कि इतना क्या पढ़ना। और मेरी सोने का टाइम क्या होता था, सात घंटे, साढ़े सात घंटे। मतलब मेरी मम्मा क्योंकि मेरे साथ रहती थी तो मेरे को ये बोलती थी कि पढ़ पढ़ भी ले, मतलब एक डेढ़ महीने में पेपर है। लेकिन क्या होता है ना कि हम जैसे अभी पढ़ के उठे, दस मिनट किसी चीज़ में वेस्ट कर दिए, उसके बाद खाना खाने गए, तो उस चीज़ दस मिनट को क्यों वेस्ट करना है आपको, उस दस मिनट में उसको सोने में ऐड कीजिए आप, क्योंकि नींद इतनी इंपॉर्टेंट है ना। अगर आप सात साढ़े सात घंटे सोएंगे तो आपका माइंड इतना रिलैक्स रहने वाला है कि आपको पढ़ने में मज़ा भी आएगा। ट्वेल्थ बोर्ड और NEET की प्रिपरेशन, ट्वेल्थ बोर्ड और NEET की प्रिपरेशन दोनों मैनेज नहीं होता। क्यों मैनेज नहीं होता? मैनेज क्यों नहीं होगा? सिलेबस अलग है क्या? चलो ठीक है, देखते हैं यहाँ पे टाइम टेबल की बात करेंगे उसके बाद कि किसका ये क्वेश्चन, ऋतुजा, ठीक है, वो बोल रहे हैं कि ट्वेल्थ के बोर्ड और NEET का सिलेबस मैनेज नहीं कर पा रहे, NEET की प्रिपरेशन। पर मैनेज ही क्यों करना है आपको, कोई दिक्कत ही नहीं है आपको। आप अपने बोर्ड्स पे ध्यान दीजिए। अगर आपको थ्योरी कंप्लीटली अच्छे से लिखनी आती है तो उन थ्योरी में से ही कोई एक वर्ड मिसिंग होगा और आपको उसको NEET के पेपर में टिक करना है चार ऑप्शन में से, तो आप ये नहीं कर पाएंगे क्या? ऐसे कैसे हो सकता है? जब हमारा सिलेबस सेम है तो चीज़ें मैनेज करना और भी ज़्यादा आसान है। अगर सिलेबस डिफरेंट होता ना तो सच में वो चीज़ डिफिकल्ट हो जाती कि आप NEET की प्रिपरेशन कैसे करोगे और बोर्ड साथ में कैसे दोगे।
इसीलिए तो आपको एक डेढ़ महीने का टाइम मिलेगा ना बोर्ड्स के बाद, ताकि आप सारी चीज़ें रिवाइज कर सको। हाल ही में आप बोर्ड्स दोगे तो आपको ट्वेल्थ तो वैसे ही पूरा आता होगा। अगर आप फोकस से सारी चीज़ें करोगे तो ये चीज़ इतनी टफ नहीं है कि मैनेज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सिलेबस सेम है। तो आप अपने आप को थोड़ा पॉजिटिव सिग्नल दीजिए कि सिलेबस सेम है, चाहे मैं ट्वेल्थ के लिए पढ़ूँ चाहे मैं NEET के लिए पढ़ूँ, बात तो एक ही है ना। बुक, ठीक है, आ, बुक वाला क्वेश्चन मुझसे बहुत लोगों ने पूछा था पहले भी, आ, तो मैं बुक के लिए बताती हूँ कि मैंने कोई एक्स्ट्रा बुक फॉलो नहीं की। मतलब रियली जब मैं लोगों को बताती हूँ तो थोड़ा सा सरप्राइजिंग हो जाती है बात कि मैंने कोई भी एक्स्ट्रा बुक फॉलो नहीं की थी। मैंने प्रैक्टिस पेपर और मॉड्यूल अपने कोचिंग के किए थे बस। पर लेकिन ये बात थी कि मुझे फिर अपने मॉड्यूल जो था और जो मेरा प्रैक्टिस पेपर था उससे आप कभी भी क्वेश्चन पूछ लो और मतलब कहीं पे भी पूछ लो, मुझे उसका सोल्यूशन आता होगा। अगर आपको कोई जैसे आ, मेरे साथ क्या होता था कि एक्सरसाइज वन सॉल्व कर रही हूँ मैं और लग लाइक लाइक बीस क्वेश्चन में से पाँच क्वेश्चन नहीं आए, तो आपने उनको सर्कल किया होगा, फिर आप अपने टीचर से पूछोगे, ठीक है, डाउट्स पूछना बहुत ज़रूरी है, डाउट्स पे भी बात करेंगे अपन, ठीक है। फिर आप अपने टीचर से पूछोगे, अब टीचर्स क्या करेंगे, बता देंगे। आपने क्या किया, उस क्वेश्चन को टिक कर लिया और आगे बढ़ गए। ये तरीका बहुत गलत है, इस तरीके से आप लोगों को याद ही नहीं रहेगा। आपको क्या करना है, उस क्वेश्चन को सर्कल रखना है, दो दिन बाद, उसी दिन नहीं, दो दिन बाद उस क्वेश्चन को वापस अपनी कॉपी पे सॉल्व करोगे और तब अगर उसका आंसर निकाल सकते हो तो हम कह सकते हैं कि हाँ ठीक है, अब आपको एक क्वेश्चन आ सकता है और उसको टिक कीजिए। फिर फिर नेक्स्ट जब आपका टेस्ट होता है ना, तो अपने मॉड्यूल के क्वेश्चंस को देखिए कि सारे टिक है या नहीं है, ठीक है, और जिनको सर्कल किया था उनको वापस से एक बार करके देख लीजिए। तैयारी इतनी अच्छी हो जाएगी, आपको करने की और ज़रूरत नहीं पड़ेगी चीज़ें, क्योंकि आपको बाकी चीज़ें पहले से आती हैं। जो गलत कर रहे थे उसकी आपने रिवीजन कर ली टेस्ट से पहले, तो चीज़ें फिर गलत ही क्यों होंगी। और ऐसा तो कुछ है नहीं कि अलग सा कुछ पूछ लेंगे टेस्ट में, ठीक है, जो पढ़ाया जा रहा है वही पूछने हैं। How to build confidence, confidence build करना है ना, तो ऐसा सोच लो कि ऑल इंडिया रैंक वन तुम्हारी आई है, ठीक है कंचन, मान लो आपकी ऑल इंडिया रैंक वन आई है, अब कैसा कॉन्फिडेंस है आपके अंदर? तो अपने आप को डेली ऐसा पॉजिटिव सोच, मतलब ठीक है, सुबह उठो और सोचो बैठ के पाँच मिनट की ऑल इंडिया रैंक मेरी आएगी। इस बात का डिप्रेशन नहीं लेने ना कि ऑल इंडिया रैंक मेरे को लेके आनी है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। जिसकी रैंक टेन आती है वो भी उतना ही इंटेलिजेंट है, उसने भी उतनी मेहनत की थी। ऑल इंडिया रैंक आपको मान लीजिए आपकी वन आई है, ठीक है, या आप ऐसा मान लीजिए कि इस टेस्ट में कोचिंग में मेरे सबसे ज़्यादा मार्क्स आए हैं, ठीक है, ये बात मान लीजिए, तो कॉन्फिडेंस क्यों नहीं आएगा? कॉन्फिडेंस तो आएगा। दूसरा कॉन्फिडेंस कैसा आता है, मान लो क्लास में आपका आंसर आ गया, ठीक है, उसको ज़रूर बोलना है आंसर को। मान लो आप फिजिक्स की क्लास ले रहे हो, आंसर आ गया आपका, ज़रूर बोलना है, भले वो गलत हो जाए। मेरे तो बहुत गलत होते थे और मेरे दो तीन टेस्ट के बाद जैसे सर को दिख रहा था कि ठीक है सही नंबर आ रहे हैं, उसके बाद जब क्वेश्चन गलत होता था तो सर डांटते थे मुझे पूरी क्लास में कि गलत कैसे हो रहा है, इतना सिंपल क्वेश्चन नहीं आता तुम्हें। तो ये सब मतलब जब आप टीचर से डांट खाते हो ना तो टीचर की नज़र और टीचर का जो अटेंशन है वो आपको मिलता है, और टीचर का अटेंशन जिस बच्चे को मिलता है ना, उसकी सक्सेस की जो journey है वो वैसे आसान बन जाती है, तो कॉन्फिडेंस तो आ जाएगा। आप लोगों के लिए चैट सेक्शन में एक गूगल फॉर्म है, ठीक है, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, वो फीडबैक फॉर्म है इस सेशन का, तो आप लोगों को, आप लोगों का जैसा भी फीडबैक है ऑनेस्टी से आप उसे भर दीजिए। आप लोग चैट्स में, अ, बता दीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इतना मैं बता देती हूँ आपको टाइम टेबल कैसे मैनेज करना है, ठीक है, टाइम टेबल कैसे बनाना है। तो एक तो ऐसे नहीं बनाना है कि इतने बजे से इतने बजे तक ये करना है, इतने बजे से इतने बजे ये करना है, ठीक है, एग्जैक्ट ऑन पॉइंट बना दिया कि 6 से 9 ये करना है, फिर 9 बजे से 9:10 तक ब्रेक लेना है, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। टाइम टेबल बनेगा रफ कि मुझे 4 से 5 घंटे पढ़ना है, या, अ, सुबह ऐसे 6 घंटे का मेरा स्कूल है, फिर आके मुझे 1 घंटा ऐसे रेस्ट कर लेना है, तो वो ऐसा चलेगा कि 2 बज गए तो 2:05 2:10 तक वो चीज़ हो गई, या फिर 1:55 तक वो चीज़ हो गई। इस तरह से टाइम टेबल को बिल्ड करना है। दूसरा, अगर आप सच में चाहते हैं कि आपको ये पेपर क्रैक करना है, ठीक है, तो आपको 25 लाख बच्चों से अलग बनना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप वही चीज़ें करेंगे जो 25 लाख बच्चे कर रहे हैं तो फिर क्या डिफरेंस है, फिर तो आप उनमें ही रह जाओगे। अगर आपको उनसे अलग बनना है तो उनसे अलग सोचना भी पड़ेगा, ठीक है। उसके लिए क्या करना है, बच्चे बनाते हैं कि हमें कितने बजे से कितने बजे तक पढ़ना है। आप ये सोचो कि कितने बजे से कितने बजे तक एक्स्ट्रा चीज़ें जो पढ़ाई के अलावा है वो करनी है, बाकी टाइम तो मेरे को पढ़ना ही है। स्टूडेंट लाइफ में पढ़ाई करनी है ना आपको, कुछ और थोड़ी करना है कि इंस्टाग्राम का टाइम भी अब टाइम टेबल में ऐड करो कि यार 15 मिनट तो इंस्टाग्राम चलाऊंगा, आधा घंटा तो रील्स वो करनी है, स्क्रॉल करनी है, ठीक है। ये सब टाइम टेबल नहीं बनता है। टाइम टेबल कैसे बनेगा, मुझे पढ़ना है लेकिन 5 घंटे नींद के निकाल दूं, ठीक है, 1 घंटा मेरा कोचिंग का आने जाने का या फिर ब्रेक का निकाल दिया, इस तरह से निकालना है टाइम, ठीक है। तो इस तरह से आपको टाइम निकालना है कि कितने बजे से कितने बजे तक एक्स्ट्रा चीज़ें करनी है। अब उस एक्स्ट्रा, हाँ, और एक चीज़ और, अपने टाइम टेबल में योगा, मेडिटेशन या फिर वॉकिंग, ठीक है, इन चीज़ों को जरूर ऐड करना है। कुछ भी अच्छी चीज़ें खाने का ज़रूर ऐड करना है, ठीक है। और दूसरा, मम्मी पापा से या फिर आपके जो भाई बहन हैं, बड़े छोटे जो भी हैं, ठीक है, उनसे बात करने का टाइम ज़रूर ऐड करना है। इन सब चीज़ों से टाइम वेस्ट नहीं होता है। ये सब चीज़ें आपको जब आप नेक्स्ट टाइम पढ़ने बैठोगे ना तो आपके दिमाग में इतना पीस रहेगा, ठीक है, इतना आपको अच्छा फील होगा कि आप अगली बार और ज़्यादा एनर्जी से पढ़ सकोगे। उनकी बातों से आपको जो Motivation मिलेगा ना कि, अ, कितना बैडली वो चाहते हैं कि आप सक्सेसफुल बन जाओ, और वो भी चाहते हैं कि उनका बच्चा सामने खड़ा हो कि आज हमारा बच्चा ये रैंक लेके आया, ठीक है। ये सब चीज़ें प्रेशर क्रिएट नहीं करती, ये चीज़ें आपको मोटिवेट करती हैं। तो चीज़ों को थोड़ा सा नेगेटिवली नहीं लेना है, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूं कि NEET और जेई, ठीक है, बस ये दो चीज़ें नहीं है ज़िंदगी में। ऐसा बहुत बार होता है कि कोई चीज़ हमारे लिए नहीं बनी होती और हमने उसमें अपनी जान लगाई हुई थी, ठीक है। अगर ऐसा आपको कभी भी लगे कि आपसे NEET नहीं हो रहा, जेई नहीं हो रहा, जेन्युइनली अगर अंदर से लगे, ठीक है, तो आपकी लाइफ की जो इंपॉर्टेंस है वो इन सब चीज़ों से ज़्यादा है, ठीक है। बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आज हम कितने देखते हैं कितने लोग बिजनेसमैन हैं, ठीक है, आ, मतलब कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ 12th की है या जिन्होंने पढ़ाई भी नहीं की है, पर कितने कितने, अ, बड़े-बड़े एम्पायर खड़े किए हैं, ठीक है।
तो सिर्फ NEET और जेई सब कुछ नहीं होता, बहुत सारी फील्ड है। आज जो हमारे टीचर्स हैं, ठीक है, अगर टीचर्स नहीं होते तो हम किससे पढ़ते और हमारी रैंक्स कैसे आती। जो टीचिंग का प्रोफेशन है वो कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसकी इंपॉर्टेंस हम शायद समझ नहीं पा रहे हैं, लेकिन NEET है, डॉक्टर डॉक्टर है, इंजीनियर है, उन सबको खड़ा करने में टीचर्स का हाथ है, ठीक है। हमारी मम्मी, शायद बहुत लोगों की मम्मी हाउसवाइफ होंगी, पर हमारी मम्मी की कितनी इंपॉर्टेंस है। अगर वो सक्सेसफुल कुछ कर नहीं रही हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि उनकी इंपॉर्टेंस नहीं है। तो इसीलिए आप एक चीज़ समझ लीजिए कि आपकी लाइफ की इंपॉर्टेंस हर चीज़ से ज़्यादा है, ठीक है। आपकी अपने आप को जो प्रायोरिटी देनी है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। इस पूरे journey में आप लोगों को रहना है आइसोलेटेड, पर खुद से आइसोलेटेड नहीं रहना, ठीक है। आइसोलेटेड रहना आपको डिस्ट्रैक्शन से, वो लोगों से जो आपको अनसक्सेसफुल देखना चाहते हैं, ठीक है। आपको सक्सेसफुल होना है, आपको सक्सेसफुल होने के लिए अपनी ज़िंदगी को दांव पे नहीं लगाना है। और आप लोगों की जो भी क्वेरीज है बताइए। इतने नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं। डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचें। डिस्ट्रैक्शन वाली बात तो वैसे कार्तिक ने पूछ ली थी, है ना, वो सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है इस टाइम का। पर और भी सारे और भी डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, जैसे सोशल मीडिया बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन है। तो जब मैं तैयारी कर रही थी तो मुझे ऐसा लगता था कि डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचेगा, बेस्ट आंसर क्या है कि डिस्ट्रैक्शन तो अच्छी चीज़ है। ऐसे कितने सारे बच्चे हो गए आप सोचिए जो डिस्ट्रैक्शंस की वजह से पीछे रह जाते हैं। तो आपके पास अपॉर्चुनिटी है ना, उस चीज़ को ग्रैब कर लीजिए और आगे आ जाइए। डिस्ट्रैक्शन आपके लिए नहीं है, आप पहले अपने दिमाग में बिठाइए कि डिस्ट्रैक्शन मेरे लिए नहीं है, डिस्ट्रैक्शन तो उनके लिए है जिनको मेरे से पीछे रहना है। जो पढ़ना चाहता है, जो आगे बढ़ना चाहता है, उनके लिए डिस्ट्रैक्शन कोई चीज़ नहीं होती, ठीक है। आप ये सोचिए कि किसी बच्चे के साढ़े छः सौ नंबर आने वाले थे, लेकिन डिस्ट्रैक्शन की वजह से उसके पाँच सौ अस्सी आ गए, तो वो तो निकल गया ना उस रेस से। तो आपका मौका ये आगे आने का। डिस्ट्रैक्शन उन लोगों के लिए जो आपसे पीछे हैं, आप डिस्ट्रैक्ट मत होइए। दूसरा मैं क्या करती थी, Uh, क्योंकि मैं भी इंस्टाग्राम चलाती थी, ठीक है, ऑनेस्टली, तो मेरे साथ ऐसा होता था कि मैंने सोच के रखा हुआ था कि चलो ठीक है, अब ये वाला ब्रेक है या फिर इस ब्रेक के बाद मुझे पढ़ना नहीं है, तो 10 मिनट मैंने इंस्टाग्राम चला लिया, 15 मिनट इंस्टाग्राम चला लिया। आ, मैं भी कोई आइडल स्टूडेंट नहीं थी, ठीक है। प्रैक्टिकलिटी जो होती है वो बहुत अलग है कि मेरे से भी हो जाती थी गलतियाँ। मैंने किसी दिन इंस्टाग्राम ज़्यादा चला लिया तो मैं खुद को पनिशमेंट देती थी कि मैंने हफ्ते के लिए या फिर 2 हफ्ते के लिए, 15 दिन के लिए इंस्टाग्राम ही अनइंस्टॉल कर दिया। तो खुद के साथ ऑनेस्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। खुद को पनिश करो अगर आप गलती करते हो। अब पनिशमेंट, ठीक है, लीनियंट रखना, ऐसी मत रख लेना कि खुद को हार्म करना है, ऐसा कुछ नहीं करना है। क्या करना है आपको, दिमाग की एक्सरसाइज हो वैसा कुछ करना है। जैसे अब क्योंकि एक दिन की गलती कि मैंने 10 मिनट एक्स्ट्रा इंस्टाग्राम चला लिया, तो मैं अपने आप को एक हफ्ते का वो दे रही हूँ पनिशमेंट कि मैं इंस्टाग्राम एक हफ्ते तक नहीं चलाऊंगी। इस तरह की पनिशमेंट आप अपने लिए रखो, ठीक है। या फिर अपने लिए रिवॉर्ड रखो कि मैंने एक हफ्ते इंस्टाग्राम नहीं चलाया तो ठीक है, आज मैं 20 मिनट इंस्टाग्राम चलाऊंगी, ठीक है, या फिर आज मैं 20 मिनट यूट्यूब चलाऊंगी, ठीक है, दोस्तों से बातें करूंगी। तो ये सब चीज़ें जो है ना, खुद के साथ ऑनेस्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डिस्ट्रैक्शन से बचने का ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि जब भी आप फ़ोन चला रहे हो या फिर आप कुछ कर रहे हो तो आप किसी बड़े के आसपास रहो, ठीक है। ये एक अच्छा तरीका होता है, क्योंकि जब मैं फ़ोन चलाती थी मैं अपनी मम्मी के पास में बैठ जाती थी, मम्मा कुछ भी काम कर रही हैं उन, उनके पास बैठ के फ़ोन चला रही हूँ, तो हाँ, हमारी मम्मी का ह्यूमन नेचर होता है कि वो दस पंद्रह मिनट बाद ये बोल देते हैं कि पढ़ क्यों नहीं रही है, ठीक है। मेरे साथ भी यही होता था, मतलब दस पंद्रह मिनट हो गए तो मम्मी बोल रही पढ़ क्यों नहीं रही है, फ़ोन में क्यों लगी हुई हो, ठीक है। ये आपको अगर याद नहीं आएगा ना कि हमें पढ़ना है तो आपके बड़े आपको याद दिला देंगे। तो डिस्ट्रैक्शन से बचने का ये बहुत अच्छा तरीका है। दोस्तों से बात करो तो भी अपने बड़ों के आसपास रह के करो, ठीक है। फ़ोन में कुछ भी चला रहे हो अपने बड़ों के आसपास रह के करो, क्योंकि उनका जो एक्सपीरियंस है ना लाइफ का, वो आप लोगों को शायद और हम लोगों को अभी समझ नहीं आता है कि उन्होंने लाइफ में बहुत कुछ चीज़ें देखी है और उन्हें सब कुछ पता है, ठीक है। हम, हम लोगों को ऐसा लगता होगा कि हमें सब कुछ आता है, हम हैं शेर हैं, ठीक है, लेकिन हमारे मम्मी पापा को सारी चीज़ें पता है, तो उनके आसपास रहोगे ना तो आप कभी नहीं भटकोगे। और नेक्स्ट चीज़ देखते हैं अब, कोचिंग और सेल्फ स्टडी को कैसे बैलेंस करना है। तो कोचिंग और सेल्फ स्टडी को इस तरह से बैलेंस करना है कि कोचिंग की क्लास में बहुत ज़्यादा फोकस्ड रहना है। उससे क्या होगा कि आपको छः घंटे किसी चीज़ को अगर करने में लगने वाले हैं तो उस चीज़ को आपको करने में कितना देर लगेगी, चार घंटे में आप कर लोगे, ठीक है। मेरे साथ ये चीज़ होती थी कि आ, क्लास में जैसे टाइम मिला, मान लो मेरे साथ तो ऐसा होता था कि सर ने नोट्स लिखे और सर ने टाइम दिया कि आ, इसे अपनी नोटबुक में नोट कीजिए, तो मैं बहुत जल्दी बहुत स्पीड में नोट करती थी। और इसके बाद क्या होता था, बाकी लोग नोट कर रहे हैं, पाँच मिनट का टाइम है, पाँच मिनट में Chemistry के चार क्वेश्चन कर लिए, ठीक है, पाँच मिनट में बायो के दस क्वेश्चन हो गए, फिजिक्स के दो तीन क्वेश्चन हो गए। तो इस तरह से आप अपनी चीज़ों को बैलेंस कर सकते हैं, क्योंकि बेसिकली सेल्फ स्टडी में क्या करना है, आपको गोल्स कंप्लीट करने हैं कि आपका जो प्रैक्टिस पेपर है वो कंप्लीट हो जाए, मॉड्यूल्स हैं वो कंप्लीट हो जाए। तो इस तरह से आप कंप्लीट कर सकते हो कि अपना टाइम मैनेज करोगे ना तो सेल्फ स्टडी और कोचिंग को बैलेंस करना ईजी है, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आप लोगों को बताऊं कि जब आपकी तैयारी शुरू हुई है तब आप दस दस बारह बारह घंटे मत पढ़िए, क्योंकि फिर ना मोराल डाउन हो जाता है और NEET तक आते आते बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो छोड़ चुके होते हैं कि यार अब तो नहीं हो रहा मुझसे। तो मेरे टीचर्स भी कहते थे संडे को ज़रूर आराम करो, ठीक है, पढ़ो मत, और क्या बोलते हैं चीज़ों को धीरे धीरे लेके जाओ। जैसे पहले तीन या चार घंटे की चल रही है मेरी सेल्फ स्टडी, उसके बाद उस चीज़ को पाँच छः घंटे पे लेके गए। तो इन चीज़ों को धीरे धीरे अपने ग्राफ को धीरे धीरे बढ़ाना है। अगर आप आपका जो पोटेंशियल है उसको टॉप पे पहले दिन रखोगे ना तो वो ग्राफ ऑब्वियसली नीचे आएगा, तो हमें ग्राफ नीचे नहीं लेके आना अपना। नेक्स्ट है पेपर को कैसे अटेम्प्ट करें। पहली बात तो ये है कि पेपर को अटेम्प्ट करना है, ठीक है, कैसे, तो सेकंड क्वेश्चन है, पेपर को अटेम्प्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर को अटेम्प्ट जरूर करना, ऐसा ना हो कि पेपर ही अटेम्प्ट नहीं कर रहे। बहुत सारे बच्चे डर में पेपर अटेम्प्ट नहीं करते, मैंने देखा था, ठीक है। तो पेपर अटेम्प्ट करना बहुत ज़रूरी है, मतलब आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। जो कॉन्फिडेंस वाली बात है ना वो पेपर से भी आती है। मान लो किसी बच्चे के डेढ़ सौ नंबर आए और आपके ढाई सौ आए, आप हो ना किसी से तो आगे हो, और अगर आप सबसे पीछे भी हो तो आपके पास स्कोप तो है आगे आने का, ठीक है। और डेढ़ सौ नंबर से नेक्स्ट टेस्ट पे ढाई सौ नंबर में जाना बहुत मुश्किल नहीं होता है। हाँ, अगर आप साढ़े छः सौ पे हो और सात सौ पे जाने की सोच रहे हो तो वो थोड़ा सा टफ होता है, मैं मानती हूँ, लेकिन डेढ़ सौ नंबर से ढाई सौ पे जाना, ढाई सौ से साढ़े तीन सौ पे जाना, ये टफ नहीं होता है, ठीक है। तो अभी आप नाइन टेंथ में हो, शायद अभी आप लोग पेपर अटैम्प्ट नहीं करते होगे, पर जो इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनको पेपर अगर वो नहीं करते हैं तो बहुत गलत बात है, उनको करना चाहिए, ठीक है। अब ये नहीं है कि गलती हो गई तो हो गया सब कुछ बर्बाद, नहीं, अभी भी टाइम है, अभी भी करो, आज से शुरू करो, ठीक है। नेक्स्ट मौका कब है आपका कुछ भी चीज़ नई चीज़ शुरू करने का, वो अभी है, अभी से इस सेशन के बाद से बहुत अच्छे से पढ़ो, बहुत अच्छे से चीज़ें वापस से शुरू करो, कोई दिक्कत नहीं है। टेस्ट हमेशा देने आपको, आ, मतलब आ, क्योंकि मैं ड्रॉपर बैच में थी तो मेरे पास लगभग लगभग दस महीने का टाइम था, ठीक है, दस से ग्यारह महीने का टाइम था पढ़ने का, और उस बीच में मैंने इतने टेस्ट लगाए हैं कि लास्ट तक एक टेस्ट का मतलब बंडल मेरे पास बहुत बड़ा तैयार हो गया था कि इतने सारे टेस्ट मैंने दे दिए थे और उनमें इतनी सारी गलतियां मुझे अपनी पता चल चुकी थी, तो उन गलतियों से मुझे ये पता चल गया था कि मैं क्या चीज़ गलत कर सकती हूँ पेपर में, ठीक है। जब आपको यही पता चल जाएगा कि आप क्या गलत कर सकते हो तो आप उस चीज़ को कंट्रोल में ले सकते हो, ठीक है। और जो चीज़ आपके कंट्रोल में है उसको आप किसी भी डायरेक्शन में मोड़ सकते हो, चाहे वो सही हो चाहे वो गलत हो। जब आपके कंट्रोल में आ जाता है कि मैं ये ये गलतियाँ कर सकती हूँ तो मैं उन चीज़ों को कंट्रोल कर सकती थी कि मैं ये गलतियाँ ना करूँ, ठीक है। जैसे एक फिजिक्स का कुछ क्वेश्चन था जो मैंने लगातार तीन टेस्ट में गलत किया, मैंने देखा तो मैंने उस क्वेश्चन को फिर अच्छे से नोट कर लिया कि अब मुझे ये क्वेश्चन गलत नहीं करना। NEET में उस टाइप का क्वेश्चन आने अगर है तो मेरा वो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। नेक्स्ट लेते हैं पेरेंट्स का प्रेशर कैसे हैंडल करें, उनके सपने को कैसा पूरा करें। पहली बात कि उनका जो सपना है वो आपका भी सपना होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप उनके सपने को अपना सपना नहीं बना सकते तो उन्हें आप समझाइए कि ये हमारा सपना नहीं बन पा रहा, क्योंकि शायद आप उनके सपने को पूरा कर पाएंगे कि नहीं ये नहीं पता, पर आप अपने सपने को ज़रूर पूरा करेंगे, ठीक है। और जिस चीज़ में मन लगेगा ना, अब जिस चीज़ में मन लगेगा इसका मतलब ये नहीं है कि सोशल मीडिया पे मन लग रहा है, जिस चीज़ में मन लगेगा इन द सेंस कि सक्सेसफुल होने के लिए जिस पाथ पे आपका मन लगता है आप उस पाथ को चुनिए, ठीक है। अल्टीमेटली आपके पेरेंट्स ये नहीं चाहते कि मेरा बच्चा डॉक्टर बन जाए, नहीं, अगर वो डॉक्टर बनना बनाना चाहते तो वो चाहते हैं कि मेरा बच्चा अच्छा डॉक्टर बन जाए, और अगर वो चाहते हैं कि हमारा बच्चा कुछ बने तो वो चाहते हैं कि सक्सेस आपको मिल जाए, ठीक है, सक्सेसफुल आप हो जाए। तो आप अपने पेरेंट्स को समझाइए कि आप क्या करना चाहते हैं लाइफ में, ये चीज़। और दूसरी बात पेरेंट्स का प्रेशर, तो अगर आप डे वन से खुली किताब की तरह अपने पेरेंट्स के सामने रहेंगे ना तो उनका प्रेशर कभी बिल्ड नहीं होगा। जैसे ट्वेल्थ के टाइम पे मेरे मार्क्स टेस्ट में तीन सौ आ रहे थे ना, तो मेरे पेरेंट्स के सामने था कि मेरे तीन सौ आ रहे हैं, तो अगले टेस्ट में जब साढ़े तीन सौ आते हैं ना तो मेरे मम्मी पापा ये नहीं बोलते थे कि सिर्फ साढ़े तीन सौ नंबर आ रहे हैं सात सौ बीस में से, क्या पढ़ रहे हो, बाकी बच्चों के साढ़े छः सौ आ रहे हैं। नहीं, वो ये बोलते थे कि पचास नंबर का इंप्रूवमेंट किया आपने, वेरी गुड, ठीक है। ये चीज़ कब होगी, जब आप पहले बताओगे कि मेरे पहले तीन सौ थे और अब मेरे साढ़े तीन सौ मार्क्स आए हैं। तो अपने मम्मी पापा के साथ ऑनेस्टी जो है ना, अगर आप वो रखोगे तो उनका प्रेशर क्रिएट नहीं होगा। वो प्रेशर नहीं डालते हैं, वो आपको सही रास्ते पे रखना चाहते हैं। जैसे अगर वो प्रेशर डाल रहे हैं कि पढ़ लो पढ़ लो, तो वो ये नहीं है कि आपको ज़बरदस्ती पढ़वा रहे हैं, वो ये नहीं चाहते, वो ये चाहते हैं कि आप पढ़ के, क्योंकि आज का जो जनरेशन है, ठीक है, और आज का जो माहौल है, जो दुनिया है, सक्सेसफुल हुए बिना आपको कोई वजूद नहीं है, ठीक है। और सक्सेस इतनी ज़्यादा ज़रूरी है ना कि आपके पास अगर सक्सेस नहीं है ना तो आपको कोई भी नहीं पूछने वाला।
तो एक बार तो हर किसी इंसान को देखो अपने ज़िंदगी में ना रगड़ना पड़ता है। मैंने दो साल बहुत मेहनत की, ड्रॉपर बैच में बहुत मेहनत की, उसके बाद जाके मेरा NEET निकला, ठीक है। मैं ऐसे नहीं बोलूँगी कि मैं कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्ची थी और मेरा ऐसे ही NEET निकल गया, मैंने बहुत मेहनत की लिटरली, उसके बाद जाके मेरा NEET निकला है। तो वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि सक्सेस की जो अहमियत है ना, वो प्रेशर, प्रेशर जो पेरेंट्स का है, वो सक्सेस की अहमियत उनको क्योंकि पता है कि वो, क्योंकि देखो पेरेंट्स के अलावा कोई नहीं चाहता कि आप उनसे ज़्यादा आगे बढ़ो, ठीक है। आप अपने भाई बहन से भी पूछो कि ऑल इंडिया रैंक वन तेरे को मिलेगी और मेरे को मिलेगी तो तू किसको देगा, तो ऑब्वियसली वो अपने पास रखने वाला है। लेकिन अपने पेरेंट्स से पूछो तो ऑब्वियसली वो चाहेंगे कि आपको मिले। तो ये फ़र्क आपको समझ में आना चाहिए कि सिर्फ आपके पेरेंट्स हैं जो चाहते हैं कि आप उनसे आगे बढ़ो, ठीक है। अपोजिट जेंडर भी नहीं चाहता, जिससे आप अट्रैक्ट हो रहे हैं वो भी नहीं चाहता कि आप उनसे आगे बढ़ो, ठीक है, कोई भी नहीं चाहता। अभी मेरी ऑल इंडिया रैंक अगर बारह सौ आई है तो मैं भी ये चाहती हूँ कि शायद कुछ और अच्छा हो जाता और मेरी ऑल इंडिया रैंक वन आ जाती, ठीक है। तो कोई भी नहीं चाहता कि आपसे, हमसे कोई आगे बढ़े, सब चाहते हैं कि हम टॉप पे रहें। बस सब पेरेंट्स ही होते हैं जो आपको टॉप पे देखना चाहते हैं। तो ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए कि पेरेंट्स प्रेशर क्रिएट नहीं करते, और अगर किसी के पेरेंट्स को नहीं चीज़ें समझ में आई है तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप पेरेंट्स को अपनी चीज़ें समझाएं कि मम्मी पापा ये चीज़ ऐसे होती है, ठीक है, ये चीज़ इस तरह से होती है, और धीरे धीरे टाइम के साथ ही इम्प्रूवमेंट आएगा। पर उसके लिए आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी ना इम्प्रूवमेंट के लिए, तभी तो आपके मम्मी पापा खुश होंगे। अब आप तीन सौ के बाद ढाई सौ ले आओगे तो मम्मी पापा कैसे खुश होंगे। फिर से एक क्वेश्चन है कि NEET की प्रिपरेशन और स्कूल को कैसे मैनेज करें। मैं वही अगेन बता रही हूँ कि NEET की प्रिपरेशन और स्कूल का सिलेबस अलग नहीं है। जो आप कोचिंग में पढ़ रहे हो, जो आप स्कूल में पढ़ रहे हो, वही आपसे पेपर में पूछने वाले हैं। अगर आप स्कूल में मान लीजिए यूनिट एंड डायमेंशन पढ़ रहे हो, क्या उसका क्वेश्चन नहीं आएगा NEET में? डेफिनेटली आएगा ना। और दो हज़ार तेईस में तो चार क्वेश्चन आए थे यूनिट एंड डायमेंशन से, तो क्या उसका वेटेज नहीं है, क्या उसकी वैल्यू नहीं है? तो हाँ, मेरे को, मुझे जो समझ में आता है कि स्कूल के साथ सेल्फ स्टडी मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है अगर आप कोचिंग भी ले रहे हो, क्योंकि तीन तीन चीज़ें नहीं हो सकती। तो आप, मैं इसीलिए बता रही हूँ कि जैसे स्कूल चल रहा है, स्कूल में रिसेस का टाइम है, ज़रूरी है क्या खेलना आपको? ठीक है, खेलने के लिए अलग टाइम बना लो। चलो उस टाइम खेल भी लिए, तो जब बाकी बच्चे बातें कर रहे हैं, क्लास में बाकी बच्चे नोट कर रहे हैं, आप फटाफट नोट करके अपने क्वेश्चंस कीजिए, ठीक है। कोई टॉपिक आपको लगता है, मान लीजिए ब्लड सर्कुलेशन आपका वीक है टॉपिक, एक बार उसकी एन सी ई आर टी पढ़ लीजिए फटाफट से। तो ये चीज़ें, यही तो करना होता है सेल्फ स्टडी में। हमें क्या करना होता है, क्वेश्चंस लगाने हैं, जो टॉपिक वीक है उन्हें देखना है, ये सब चीज़ें तो करनी है ना। तो ये सब चीज़ें आप बीच बीच में कीजिए ना। खाना खा रहे हो मान लो, मम्मी कह रही है अभी दस मिनट लगेगा खाना बनने में, एक बार एक टॉपिक रिवाइज कर लो, तो ये क्या सेल्फ स्टडी में नहीं आएगा? तो प्रिपरेशन ऐसे नहीं होती है कि एक घंटा बैठ गए और हमसे अब कोई बोलेगा नहीं और हम प्रिपेयर कर रहे हैं। आप बीच बीच में प्रिपेयर कर सकते हो, चीज़ों को मैनेज करना सीखना पड़ेगा, ठीक है। कंपटीशन वाले दौर में भीड़ से अलग कैसे दिखें, इसके लिए मैं बता रही थी आपको कि गवर्नमेंट सीट्स वैसे भी बहुत कम है, ठीक है, और हर कोई गवर्नमेंट सीट लेना चाहता है। जब पच्चीस लाख बच्चों का टेस्ट है और आप टॉप पच्चीस हज़ार में आना चाहते हो, तो आपको ऑब्वियसली भीड़ से अलग बनना है। और भीड़ से अलग बनने का क्या तरीका है, भीड़ से अलग सोचना। हर कोई आ, मतलब ऐसे करता है कि मुझे बायो अच्छी लगती है, फिर Chemistry, फिर फिजिक्स, तो फिजिक्स को सबसे ज़्यादा कम टाइम दे रहे हैं, फिजिक्स में पढ़ने में मन नहीं लगता। आप रिवर्स करो, जब 24-25 लाख बच्चे ऐसे कर रहे हैं, 24 लाख बच्चे ऐसे कर रहे हैं, तो आप ऐसे करो ना, नहीं मुझे फिजिक्स टफ लगती है, मैं फिजिक्स को स्ट्रॉन्ग बनाऊंगा, क्योंकि फिजिक्स में बहुत बच्चे बहुत कम नंबर लेके आते हैं, तो मैं फिजिक्स को इतना स्ट्रॉन्ग कर लूंगा कि मेरे फिजिक्स में अ-, एकदम फुल नंबर आएंगे, ठीक है। ये भी तो सोच सकते हो ना आप, जब आप इस तरह से सोचोगे तभी तो आप अलग बनोगे। स्ट्रेटेजी क्या रखें, कुछ स्ट्रेटेजी नहीं रखनी, एक ही स्ट्रेटेजी है कि ऑनेस्टी से पढ़ना है, ठीक है। कोई स्ट्रेटेजी नहीं थी। जैसे आप थर्ड क्लास में थे, फोर्थ क्लास में थे, फिफ्थ क्लास में थे, ठीक है, NEET की प्रिपरेशन में ऑब्वियसली बहुत सारे बच्चे मोस्टली वैसे होंगे जो अपनी क्लासेस में, अ, फर्स्ट सेकंड थर्ड आते थे, सेकंड थर्ड फोर्थ में। क्या स्ट्रेटेजी होती थी उस टाइम पे? कोई स्ट्रेटेजी नहीं होती थी। एक ही चीज़ होती थी, जो पढ़ाया गया वो उसे अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पे भी NEET में एक ही स्ट्रेटेजी है, जो पढ़ाया गया उसे अच्छे से पढ़ना है, उसके क्वेश्चंस अच्छे से लगाने हैं। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होता जो बिना पढ़ाया हुआ आता है, ठीक है, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होता। जो क्लास में पढ़ाते हैं वही टेस्ट में आता है, भले टेस्ट का लेवल थोड़ा सा अप होता है, और जो हम लोगों ने साल भर पढ़ा है वही NEET में आता है, भले उसका लेवल कैसा भी है। मान लीजिए आप 2024 का पेपर उठा के देखिएगा, एक भी क्वेश्चन एनसीईआरटी से बाहर नहीं था बायो का, एक भी क्वेश्चन, सारी एनसीईआरटी की लाइंस, एनसीईआरटी की डायग्राम, इन चीज़ों से दिया गया था। और एक चीज़ मैं इंपॉर्टेंटली आपको बता दूं कि फिजिक्स की एनसीईआरटी आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है। हो सकता है कोई बच्चा पढ़ रहा हो, अगर उसको सूट करता है तो ठीक है, लेकिन आपको टाइम मैनेज करना, फिजिक्स की एनसीईआरटी बिल्कुल स्किप कीजिए, मैंने की थी, ठीक है, क्योंकि फिजिक्स की एनसीईआरटी से जो भी क्वेश्चन आएगा वो ऐसा आएगा जो आपके क्लास में टीचर जब आपको थ्योरी समझा रहे होते हैं ना किसी चैप्टर की स्टार्टिंग में, उनसे बन जाएंगे वो क्वेश्चंस। अब उसके लिए क्या करना है आपको, वो थ्योरी फोकसली सुननी है, ठीक है। अगर वो थ्योरी आपने अच्छे से सुनी होगी, समझा होगा कॉन्सेप्ट को, तो आप उस क्वेश्चन को कर लोगे। एक क्वेश्चन आने वाला है थ्योरी से, वो ऐसे बन जाएगा जैसा आपके टीचर्स ने आपको पढ़ाया है, ठीक है। और Chemistry और बायो की एनसीईआरटी ज़रूर पढ़नी है। बहुत सारे बच्चे Chemistry की एनसीईआरटी स्किप करते हैं, ठीक है, वो गलती नहीं करनी आप लोगों को। मैंने फर्स्ट ड्रॉप में गलती की थी, इसलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट कर रही हूँ कि वो गलती आप लोग मत कीजिएगा। आप लोगों को वो चीज़, अ, पूरी तरह से ध्यान देनी है कि बायो की एनसीईआरटी कम से कम भी 6 से 7 बार, ठीक है, 6 से 7 बार आपकी हो जानी चाहिए। और फिर, अ, Chemistry की जो एनसीईआरटी है वो एटलीस्ट 2 बार, एटलीस्ट बोल रही हूँ 2 बार, और अगर 3 बार पढ़ लो तो बहुत अच्छी बात है, एटलीस्ट 2 बार आपको पढ़नी ही है Chemistry की एनसीईआरटी, क्योंकि इनऑर्गेनिक के क्वेश्चंस, ठीक है, इनऑर्गेनिक के जो क्वेश्चन होते हैं वो डायरेक्ट एनसीईआरटी बेस आएंगे और इतने ईजी होंगे ना कि ऑप्शन देख के आपको समझ में आ जाएगा कि ये मैंने पढ़ा था और बहुत ईजिली आप उसको कर पाओगे, ठीक है, क्वेश्चन को। हाँ, फिजिकल की एनसीईआरटी अगर आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, ठीक है, फिजिकल की एनसीईआरटी स्किप कर देना। ये सब बातें शायद नाइन टेंथ वाले कनेक्ट नहीं कर पा रहे होंगे, तो नाइन टेंथ वालों का क्या है, अभी आप अपनी पढ़ाई पे पूरा फोकस कीजिए, जैसा second third fourth fifth class तक करते आए हो, ठीक है, एट्थ क्लास तक जैसे किया है पूरा फोकस कीजिए, लेकिन इलेवेंथ क्लास के लिए आपको एनसीईआरटी पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। फोकस कंसंट्रेट कैसे करें, कंसंट्रेट करने के लिए अगेन मैं आप लोगों को जैसे एक तो, अ, योगा, ठीक है, योगा की एक पॉइंट, एक योगा मैं करती थी कि एक डॉट बनाया और उसको लगभग 2 या 3 मिनट तक देखते रहो, तो शुरू शुरू में आपका सर चकराता है, ठीक है, वो आपका कंसंट्रेशन बढ़ाता है। दूसरा कि आप अपने छोटे छोटे गोल सेट करो और उनको ध्यान से पढ़ो, ये चीज़ आपका कंसंट्रेशन बढ़ाएगा, ठीक है। और अपना माहौल, ठीक है, एनवायरनमेंट बहुत ज़रूरी है, डल जगह पे बैठ के नहीं पढ़ना, ठीक है। अगर हो सकता है तो अपने आसपास ब्राइट और मतलब लाइट लाइट कलर्स का यूज़ करो, ठीक है। जैसे ग्रीन कलर जो होता है ना, मुझे ऐसा लगता था कि बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा लगता है कि ग्रीन कलर अगर सामने है चारों तरफ तो मैं अच्छे से पढ़ पाती हूँ, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है कि पूरा काला काला सब कुछ हो रखा है, अंधेरे में बैठ के पढ़ रहे हो, इन चीज़ों में फोकस नहीं होता। आपका कंसंट्रेशन बनेगा जब आप अंदर से खुश हो और अंदर से शांत हो, ठीक है। उसके लिए क्या है, वाइट कलर आपके आसपास रखिए, येलो कलर, ग्रीन कलर अपने आसपास रखिए ताकि आपका कंसंट्रेशन बढ़ेगा। और एक दो एक्सरसाइज अगर आप कर सकते हैं, ठीक है, तो उन चीज़ों से आपका कंसंट्रेशन बढ़ता है। जैसे योगा में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे आप कंसंट्रेशन बढ़ा सकते हो, ये चीज़ें कर सकते हो। रामबाण स्ट्रेटजी, रामबाण स्ट्रेटजी मेरी थी टीचर से डांट। मेरी बेस्ट मतलब आ, सबसे अच्छी चीज़ क्या होती थी, टीचर से बहुत डांट खाओ और उसके बाद जो स्ट्रेटजी बनती है, जो दिमाग चलता है वो अलग ही लेवल का चलता है। मतलब आ, मेरे को तो इतनी इतनी डांट पड़ी है कि क्लास में मतलब ऐसा हो जाता था कि अब रोने वाली हूँ मैं, इतनी डांट भी पड़ती थी। लेकिन मेरे को एक चीज़ पता होती थी कि क्यों वो डेढ़ सौ दो सौ बच्चों को नहीं बोल रहे और मुझे बोल रहे हैं, क्योंकि I am worth, ठीक है, मैं उस चीज़ के काबिल हूँ को कि टीचर मेरे पे अपना दो या तीन मिनट वेस्ट करे, क्योंकि इतने सारे बच्चे हैं, टीचर को क्या ज़रूरत है आप, आपके ऊपर इतना ध्यान देने की, आपको डांटने की। वो इतना भी बोल सकते हैं बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो और चले जाएंगे ना, पर मुझे डांटते थे कि पढ़ क्यों नहीं रहे हो, ठीक है, क्यों डांटेंगे वो, क्योंकि उनको पता है कि आप में वो काबिलियत है और शायद आप थोड़ा बहुत डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो या अपनी जो लाइन है उससे इधर उधर हो रहे हो, तो आपको वो अपनी लाइन पे ले आएंगे, राइट। और स्टडी उसके बाद ऐसा हो जाता था कि अब तो बहुत अच्छे से पढ़ना है, टीचर से डांट खा ली, उसके बाद अगले टेस्ट में अपने आप बीस नंबर इंक्रीज हो जाते थे, क्योंकि वो डांट का असर इतना होता था कि अब पढ़ना अच्छे से, ध्यान रखना है। स्टेट बोर्ड और एनसीईआरटी कैसे मैनेज करें, तो टॉपिक्स थोड़ी अलग हो सकते हैं, ठीक है, मैं मानती हूँ कि ठीक है स्टेट बोर्ड वाले बच्चों को थोड़ा सा लगता होगा, लेकिन आप ऐसे नहीं कर सकते कि आपने कोई चैप्टर पढ़ लिया, ठीक है, टॉपिक्स पता चल गए, अब उसको आप अगर एनसीईआरटी से पढ़ लोगे, उसकी एक रीडिंग अगर आपने एनसीईआरटी से लगा ली, तो टॉपिक्स तो सेम है ना, टॉपिक्स सेम है, बस एनसीईआरटी की लैंग्वेज थोड़ी अलग है, थोड़े बहुत टॉपिक्स इधर उधर होंगे, उस चीज़ को आपको मैनेज करना है तो आप वो कैसे कर सकते हो। जैसे मान लो कि आपकी हॉलीडेज चल रही हैं, ठीक है, उसमें मैनेज कर लो। नाइन टेंथ में तो वैसे भी इतना वर्कलोड नहीं है, इलेवेंथ में आके ऐसा लगता है कि एक बार की गलत आ गए हम लोग साइंस में, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि नाइन टेंथ में बहुत ज़्यादा है। तो नाइन टेंथ में एक बार ऐसा कर सकते हो कि एनसीईआरटी पढ़ ली अपनी, और क्या बोलते हैं स्टेट बोर्ड है, या फिर एनसीईआरटी में अगर, अच्छा अगर आप एनसीईआरटी का कोई मान लीजिए पैराग्राफ है और अपने टीचर को बोलेंगे कि मुझे ये समझा दो, क्या आपको मना कर देंगे? कभी भी मना नहीं करेंगे ना। तो जब कोचिंग में सेम चीज़ पढ़ाई जा रही है, कोचिंग में तो आपका एनसीईआरटी पढ़ा रहे हैं ना, कोचिंग में तो स्टेट बोर्ड की किताबें नहीं पढ़ा रहे, सारे बच्चे NEET का प्रिपेयर कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। मैम ट्वेल्थ के लिए, हाँ तो ट्वेल्थ के लिए मैं बता रही हूँ कि कोचिंग में आपको एनसीईआरटी पढ़ा रहे हैं ना, तो उस चीज़ को बहुत इतना अच्छे से पढ़ना है। हमारे पास कोई ऐसा क्राइटेरिया तो है नहीं कि बोर्ड्स में इतने मार्क्स लेके आना है और तभी आप NEET क्लियर कर सकते हो, ठीक है। बोर्ड्स में लिया हो आपने पचास साठ परसेंट, अगर आपसे बहुत ज़्यादा मैनेज नहीं हो रहा तो आपका अल्टीमेट गोल क्या है? NEET क्लियर करना है ना अल्टीमेट गोल। और अगर आप अगर आप NEET के क्वेश्चंस को, एनसीईआरटी को अच्छे से फॉलो कर लोगे ना, तो आपको ऐसा नहीं है कि स्टेट बोर्ड वाली पढ़ाई समझ नहीं आएगी। पढ़ाई का क्या है ना, आपको पहले रटना नहीं है, आपको पढ़ाई को समझना है। स्कूल में पढ़ो, बहुत अच्छे से पढ़ो अपनी किताबें, उसके बाद उन क्या बोलते हैं किताबों को, ठीक है, एक बार आओ घर पे और चीज़ें रिवाइज कर लो, ठीक है, संडे को उन चीज़ों को फिर रिवाइज कर लो। दो बार रिवाइज करने के बाद अब आप, I know कि आप लोग ऐसे तो हो कि दो बार रिवाइज कर लोगे तो वो चीज़ें आपके दिमाग में रहेंगी, राइट। और आप जो आपको कोचिंग में पढ़ा रहे हैं वो आपको पूरा NEET बेस पढ़ा रहे हैं। अब आपकी स्टडीज़ ऐसी नहीं है कि बिल्कुल पोल सपाट है कि स्टेट बोर्ड और एनसीईआरटी आपका बिल्कुल पोल सपाट हो गया कि पढ़ ही नहीं सकते, ठीक है। टॉपिक्स हमारे सेम रहने वाले हैं, लेकिन उसमें क्या है कि थोड़ी बहुत चीज़ें डिफर जो करेंगी वो आप अपने टीचर्स से हेल्प लीजिए कि ये आपको पढ़ा दो। मान लो कोई टॉपिक है आपको नहीं समझ में आ रहा, आप टीचर से टाइम ले लो, वो आपको अलग से समझा देंगे। इन चीज़ों से क्या होगा, आपका एक तो टाइम बचेगा क्योंकि आप उसमें एक घंटा बर्बाद करोगे, और टीचर आपको पंद्रह बीस मिनट में वो पूरा टॉपिक अच्छे से पढ़ा देंगे, क्योंकि टीचर्स हम हमेशा हमारे लिए अवेलेबल रहते हैं ना पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए, डाउट काउंटर्स पे। तो ये चीज़ें तो करो ना, टीचर से जुड़े रहोगे। देखो आ, मेरी journey में क्या था, मुझे पता था कि इसके बाद मैं ड्रॉप नहीं लेना चाहती, ठीक है। मुझे ये पता था कि मुझे क्लियर करना है, नो डाउट, पर मुझे मेरे को ये था कि अब मेरा ये लास्ट ड्रॉप होना चाहिए, ठीक है। और उसके लिए एक ही चीज़ थी, मुझे क्या था कि आ, कोई भी छोटी सी छोटी बात, कुछ भी बात होती थी, अकेडमिक्स, नॉन अकेडमिक्स, कोई भी बात होती थी, कोई डिस्ट्रैक्शन हो रहा है या कुछ प्रॉब्लम और हो रही है, घर में कोई प्रॉब्लम हो रही है, मैं सब कुछ टीचर को बता देती थी। क्योंकि टीचर्स एक तो हमारे फ्रेंड्स इस टाइम पे ऐसे फ्रेंड्स हैं, मतलब इस journey के दौरान अगर सबसे अच्छे फ्रेंड्स कोई हो सकता है तो वो टीचर्स हो सकते हैं। उनसे क्वेश्चन डिस्कस करो, उनसे नॉन अकेडमिक प्रॉब्लम्स डिस्कस करो, ठीक है। वो सॉल्यूशन भी अच्छा बताते हैं और वो मजाक भी नहीं बनाते आपका, और आपकी बातें ऐसा भी नहीं है कि चार लोगों में बैठ के बता रहे हैं, ठीक है। वो आपको जेन्युइन आपको बताएंगे कि क्या आप क्या करो कि आपको सॉल्यूशन मिल जाए किसी चीज़ का, ठीक है। How to study chemistry, chemistry के तीन पार्ट हैं। इनऑर्गेनिक को कैसे स्टडी करना है, क्लास में जो पढ़ाया है नोट्स रिवाइज करना है, एनसीईआरटी पढ़नी है, और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इनऑर्गेनिक के करने की जरूरत नहीं है। इनऑर्गेनिक का करना है तो तीन बार एनसीईआरटी पढ़ लो पूरी journey में, तीन बार एनसीईआरटी पढ़नी है, कम से कम एक एक चैप्टर के 200 क्वेश्चन लगा लो बस, इसके अलावा कुछ नहीं करना। 200 क्वेश्चन लगा लिए। सेकंड फिजिकल, फिजिकल में न्यूमेरिकल पार्ट है, तो देखो अगर आपकी बायो अच्छी है तो आपकी इनऑर्गेनिक अच्छी हो जाएगी, ठीक है। अगर आपकी फिजिक्स अच्छी है तो आपकी फिजिकल Chemistry अच्छी हो जाएगी। तो Chemistry किसी की पूरी बर्बाद नहीं हो सकती, क्योंकि तीनों सब्जेक्ट थोड़ी बर्बाद हो सकते हैं। कोई एक सब्जेक्ट तो पॉजिटिव होगा ना आपका, कोई एक सब्जेक्ट स्ट्रांग होगा, फिजिक्स स्ट्रांग है तो फिजिकल स्ट्रांग हो गई, और बायो स्ट्रांग है तो इनऑर्गेनिक स्ट्रांग हो गई, और बची ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक तो वैसे ही रटते हैं, मतलब मैंने जितना लोगों को देखा है तो मैंने देखा कि उनकी ऑर्गेनिक फेवरेट होती है, भले मुझे बहुत बुरी लगती थी, पर ऑर्गेनिक में क्या करना है, आउट ऑफ एनसीईआरटी नहीं पढ़ना। मेरे फर्स्ट ड्रॉप में मेरे से ये गलती हो गई थी कि मैं सारी रिएक्शंस पढ़े जाती थी, ठीक है, लेकिन सेकंड ड्रॉप में जब मैं थी तो मेरे को टीचर ने बहुत अच्छे से समझाया कि जब आना ही नहीं है पेपर में तो क्यों पढ़ना है, है ना, आना ही नहीं है पेपर में तो क्यों पढ़ना है, पढ़ो वो जो क्वेश्चन आने वाला है। देखो अगर आपको 180 क्वेश्चंस पता चल जाए आपके पेपर में क्या आने वाले हैं, तो आप उसके अलावा कुछ पढ़ोगे क्या? तो जब आपको पता है कि इन रिएक्शन से बाहर कुछ भी नहीं आएगा तो आप उन रिएक्शंस को क्यों पढ़ रहे हो? एनसीईआरटी में बहुत कम कम रिएक्शंस हैं, ठीक है, और सारी रिएक्शन एक साथ नहीं पढ़नी। कुछ लोगों का तरीका ऐसा होता है कि वो ऑर्गेनिक Chemistry पूरा टॉपिक बनाते हैं और सारी रिएक्शन एक साथ पढ़ लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि वो बेनिफिशियल होता है। मुझे ऐसा लगता है कि चैप्टर वाइज आप पढ़िए, चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तो आपसे गलती होगी तो आपको पता चलेगा कि आप कौन से चैप्टर में वीक है, ठीक है। आपसे गलती होगी तो आपको पता चलेगा कि कौन से चैप्टर में आप वीक हैं और उस हिसाब से आप ठीक है। देखिए, ठीक है, ये वाली स्लाइड्स हमारी खत्म हो गई हैं और, अ, छः बजे, छः बज गए ना, आप लोगों की क्लासेस भी हैं, राइट। तो I think and I hope कि आप लोगों के लिए ये सेशन थोड़ा सा बेनिफिशियल रहा होगा और आपकी journey में थोड़ा कुछ तो हेल्प करेगा और कुछ तो एड ऑन करेगा। और ऐसे इंटरेक्टिव सेशंस अगर आप लोगों को अच्छे लगेंगे तो हम लोग और लेके आएंगे, राइट। और जो गूगल फॉर्म आप लोगों के चैट्स में हम लोगों ने, ठीक है, बार बार अपलोड किया है, वो प्लीज़ आप लोग भरिए कि आप लोगों को कैसा सेशन लगा ये और जो भी आपका रिव्यू है। और पढ़ते रहिए, ठीक है, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, पहले खुश रहिए फिर पढ़ते रहिए और अपने मम्मी पापा को भी खुश रखिए, ठीक है। All the best and I wish you success. आप सभी लोगों को सक्सेस मिले, सब लोग रैंकर्स बनो, सब लोग ड्रीम कॉलेज में पहुंचो और अगर कोई ना भी बने तो वो अपनी लाइफ में वैसे भी बहुत कुछ अच्छा करे, ठीक है। सिर्फ NEET और डॉक्टरी करनी नहीं है, बाकी बहुत चीज़ें हैं लाइफ में, तो बहुत अच्छी चीज़ें करना। Okay, bye.